जय हिंद प्यारे मित्रों, जय हिंद प्यारे मित्रों, आपके अपने YouTube channel RRCLASSES में आप सभी का स्वागत है। पिछली क्लास में हम लोग जो है लेथ मस जो है हम लोग क्या कहते हैं लेथ मशीन चैप्टर से जो हम लोग डिस्कशन कर रहे थे। लेथ मशीन लेथ मशीन के बारे में हम लोग डिस्कशन कर लिए कर रहे थे। हमने जो है काफ़ी काफ़ी जो है पार्ट्सों पर जो है डिस्कशन कर लिया था। हमने जो है पिछली क्लास में जो है टूल पोस्ट पर बात किया था। टूल पोस्ट टूल पोस्ट पर हमने बात किया था कि हमारा जो है टूल पोस्ट क्या होता है, कि इसकी वर्किंग विधि क्या होती है। Tool types of tool post के बारे में हमने बात कर लिया था। Types of tool post types of tool post के बारे में हमने बात किया था। जो हमारे types of tool post tool post हमारे लेथ मशीन में फोर टाइप के होते हैं। पहला होता है हमारा जो है single type tool post, single way single way tool post. दूसरा होता है हमारा जो है four way tool post, four way tool post. जो थर्ड होता है हमारा, यह जो है हमारा टूल पोस्ट जो है चार, चार टाइप के होते हैं। तीसरा है हमारा, तीसरा हमारा टूल होता है क्विक चेंज टूल पोस्ट। कौन सा होता है? Quick change change tool post. जो चौथा हमारा होता है यह क्या होता है? British type tool post, British type tool post, tool post. जो हमारे सिंगल पॉइंट टूल पोस्ट है होता है, इसमें ओनली ऑन एक टूल पोस्ट बांध सकते हैं हम। और क्या कहते हैं, अलग अलग कार्य करने के लिए हमें जो इसमें अलग अलग टूल जो है बांधना पड़ता है। और जो फोर वे टूल पोस्ट होता है इसमें हम जो है एक साथ चार टूल पोस्ट जो है क्लैम्प कर सकते हैं। एक साथ चार क्लैम्प, एक साथ चार टूल क्लैम्प कर सकते हैं, लेकिन इसका प्रयोग एक, एक कार्य होने के बाद ही जो है हम दूसरा का प्रयोग करते हैं। जो हमारा क्विक चेंज टूल पोस्ट होता है, क्विक चेंज टूल पोस्ट यह ज़्यादातर हम लोग कहाँ सीएनसी मशीनों पर जो सीएनसी लेथ होती है उस मशीन पर जो है क्विक चेंज टूल पोस्ट का प्रयोग किया जाता है। जो हमारा ब्रिटिश टाइप टूल पोस्ट होता है इसमें क्या होता है कि एक क्लैंपिंग प्लेट होती है, प्लेट के माध्यम से जो है हम लोग क्या करते हैं टूल को जो है क्लैम्प करते हैं। आइए आज की क्लास जो है हम अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। जो हमारी आज की क्लास होने वाली है, यहाँ से हम लोग क्या करते हैं टूल पोस्ट के बारे में हमने जो है डिस्कशन कर लिया था। आज हम लोग बात करने वाले हैं लेग्स के बारे में बात करेंगे कि जो हमारी लेथ मशीन की लेग्स होते हैं, लेग का क्या कार्य है। लेग का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान होता है।
लेथ मशीन पर ऑपरेटर खड़ा होकर कार्य करता है। जो लेथ मशीन होती है उस पर क्या होता है कि किसी भी मशीन पर होती है, यह पर क्या करता है कि वो ऑपरेटर, कोई भी वो ऑपरेटर जो मशीन को ऑपरेट कर रहा होता है, जो आप ऑपरेटर क्या होता है, जो मशीन को ऑपरेट करने वाला होता है वही क्या होता है कि ऑपरेटर होता है। ऑपरेटर मतलब कारीगर। कारीगर क्या होता है कि कारीगर जो भी कोई भी कार्य कर रहा है, मान लीजिए हम क्या कर रहे हैं, किसी भी टूल को बना रहे हैं, टूल तो क्या किसका हो जाएगा, टूल का कारीगर हो जाएगा। अगर कोई भी मशीन को चला रहा है तो क्या हो जाएगा, मशीन का कारीगर हो जाएगा। इसी प्रकार से जो ऑपरेटर होता है, ऑपरेटर क्या करता है कि मशीन को जो है खड़ा होकर चलाता है, खड़ा होकर जो है कार्य करता है। किसी भी मशीन पर कार्य करने से पहले कार्य करता है व्यक्ति, जो भी ऑपरेटर वर्कर कार्य करता है वह क्या करता है, खड़ा ही होकर कार्य करता है। अतः यह आवश्यक हो जाता है कि उसके उसके हर समय उपयोग में आने वाले कंट्रोल, उसके क्या होते हैं कि जो वर्कर होता है उसमें कुछ कंट्रोलर ऐसे होते हैं कि जो हर समय में जो है उपयोग में आने वाले हैं, जैसे में hand wheel, feed angle, lever आदि एक सुविधाजनक ऊंचाई पर होती है। जो क्या कहते हैं handle, feed, feed angle, lever, ये सभी क्या होते हैं कि जो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि हमारी सुविधा, एक क्या होती है कि सुविधाजनक ऊंचाई पर होती है कि हमारी जो है हमको ज़्यादा न तो निहुरना पड़ता है ना ज़्यादा हमें ऊंचाई पर जो है स्ट्रेट होना पड़ता है। यह क्या होता है कि एकदम एक्यूरेट जो है लंबाई पर जो ऊंचाई पर फिट रहते हैं। इसके लिए लेग्स का उपयोग किया जाता है। इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, लेग्स का उपयोग कर सकते हैं। ये हम ड्राइंग में देख सकते हैं ये हमारी कौन सी कंपोनेंट्स है। ड्राइंग के माध्यम से हमारा जो है लेग है, लेथ मशीन का लेग है। ये कास्ट आयरन के बनाए जाते हैं जिसको बेड के साथ कस दिया जाता है कि ये क्या होती है, जो लेग होती है हमारी क्या होती है कि कास्ट आयरन की बनाई जाती है। कास्ट आयरन की क्यों बनाई जाती है, क्योंकि इसमें जो है अधीर भंग कंपन, ये कंपन सहने की जो है, सहने की जो है क्षमता होती है, इसीलिए जो है कास्ट आयरन की बनाए जाते हैं, जिसके, जिसको, जिसको बेड के साथ कस दिया जाता है। इसके ऊपर क्या होती है कि जो हमारी लेग, लेग होती है इसके ऊपर हमारा जो है बेड लगा होता है। लेथ मशीन का क्या होता है कि बेड लगा होता है। इनमें नीचे की ओर फुट होल बने होती है। ये देखिए हमारे क्या है, ये हमारे जो है फुट होल है। यहाँ पर क्या बने हैं, फुट होल जो है हमारे ये बने हुए हैं। इनको फाउंडेशन बोल्टों के द्वारा मशीन के लिए बनाई गई फाउंडेशन के साथ जकड़ दिया जाता है। जो स्थान पर हमें क्या होता है कि जो उस स्थान पर हमें मशीन को क्लैंप करना होता है उसमें क्या होता है कि फाउंडेशन बोल्ट होता है। इस तरह साइड साइड पर इसमें क्या होता है कि एक बोल्ट होते हैं, दो तीन चार करीब बोल्ट होते हैं। इसमें जो है फाउंडो फाउंडेशन बोल्ट के स्थान पर जिस स्थान पर हमें क्या करना होता है कि मशीन को फिक्स करना होता है, उसी स्थान पर जो है फाउंडेशन बोल्ट के माध्यम से हम उसको क्या कर देते हैं, बेड को जो है लेग को जो है टाइट कर देते हैं। कई बार हेड स्टॉक की ओर लेग में मोटर आदि भी रखे जाते हैं। जो हेड स्टॉक होता है, जो हेड स्टॉक की लेग होती है हमारी क्या होती है, हेड स्टॉक की लेग है। यहाँ पर क्या होती है कि क्या और लेग में मोटर आदि भी रखी जाती है। इसमें क्या होता है कि हमारी जो है मोटर भी रखी जाती है लेथ मशीन में। आगे है हमारा जो है ये होता है हमारे जो लेथ मशीन की लेग होती है। इस प्रकार से जो है हमारी क्या होती है कि लेथ मशीन की लेग होती है। इस प्रकार से जो हमारा लेथ मशीन का जो है वर्क होता है, मेन पर्पस क्या होता है कि लेथ मशीन की मेन पर्पस हमारा क्या है, लेग ही है। लेग नहीं रहेगी तो हमारी जो है बाकी पार्ट्स जो है कंपोनेंट्स जो है हमारे कहीं पर क्लैम्प नहीं हो पाएंगे। अगला हम बात करते हैं, आगे हम लोग बात करते हैं लेथ मशीन की विशेषताएं, Specifications of lathe machine. Lathe machine की विशेषताओं के बारे में हम लोग बात करते हैं कि जो लेथ मशीन की विशेषताएं होती हैं इसके बारे में हमें देखना है कि हमारी जो है लेथ मशीन में क्या-क्या विशेषताएं होती हैं। यह हमारी क्या होती है, ये हेड स्टॉक है, ये टेल स्टॉक है, ये हमारा क्या है टूल पोस्ट है, कैरिज है। यह विभिन्न देशों में लेथ मशीन की विशिष्टियों अलग-अलग प्रकार की से दो दी जाती हैं। जो लेथ मशीन की विशेषताएं होती हैं यह क्या होती है कि अलग-अलग देशों में जो है अलग-अलग जो है दी जाती है दी जाती हैं। अधिकतर देश लेग देश लेथ की विशिष्टियाँ विशिष्टियों या विशिष्टियों उस पर घुमाए जा सकने वाले बड़े से बड़े कार्यखंड के व्यास से प्रकट करती है। यह क्या होता है कि जो बड़े से बड़े कार्यखंड का जो व्यास होता है, वर्क पीस का हमारा जो व्यास होता है, उसी से हम लोग क्या करते हैं, प्रकट करते हैं। हमें जो है अगर मान लीजिए हमें अलग-अलग जो है हम क्या होती है कि हमारी मशीनें जो है अलग-अलग एक साइज की आती है। अगर मान लीजिए हमें क्या कहते हैं बहुत बड़ा डाया का हमें क्या कहते हैं जॉब को जो है क्लाइंब करके टर्निंग फेसिंग करनी होती है तो हमें उसके लिए अलग ही मशीन आती है। इसमें जो है अलग-अलग मशीनों का जो है प्रयोग किया जाता है। इस व्यास को स्विंग कहते हैं। क्या कहते हैं, ये जो व्यास होती है इसे हम लोग क्या कहते हैं, स्विंग कहते हैं। यह स्विंग लेथ मशीन लेथ में लेथ के अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग होती है। जो स्विंग लेथ होती है, स्विंग लेथ के अलग-अलग स्थानों पर क्या होती है कि ये जो है हमारी क्या होती है लेथ मशीन जो है अलग-अलग होती है। हमारे देश में भी लेथ की विशिष्टियों को दर्शाने के लिए उसका स्विंग आदि अन्य कई बीमाएं निम्नांकित पदों को में दी गई हैं। इसमें क्या होती है कि जो हमारे देश में हमारे देश में जो लेथ मशीन से उपयोग किए जाते हैं स्पेसिफिकेशन लेथ मशीन प्रयोग किए जाते हैं, उनके भी क्या होते हैं कि अलग-अलग जो है बीमाएं निम्नलिखित में जो है चित्र में दिखाई गई हैं। इसमें क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं, आइए उस पर थोड़ा हम लोग डिस्कशन करते हैं।
पहला पॉइंट है मशीन की अधिक से अधिक लंबाई। ये क्या होती है कि यहाँ से हेड स्टॉक से टेल स्टॉक की जो बीच की लेंथ होती है, क्या होती है कि मशीन की जो लेथ मशीन की लेंथ होती है। लेथ मशीन की क्या होती है कि अधिक से अधिक जो है लंबाई, लेथ मशीन जो है हमारी क्या होती है कि अधिक से अधिक ज़्यादा लंबाई में भी आती है और जो ज़्यादा कम लंबाई में भी आती है। बेड के ऊपर स्विंग क्या होती है कि जो बेड के ऊपर स्विंग होता है। नेक्स्ट पॉइंट है कैरिज के ऊपर स्विंग, कैरिज के ऊपर भी क्या होता है कि स्विंग होता है। नेक्स्ट पॉइंट है मशीन बेड की लंबाई। ये जो मशीन बेड होती है, ये मशीन बेड, इस मशीन बेड की लंबाई की हमारी मशीन की बेड, जब हम क्या कहते हैं कि अगर किसी भी मशीन को जो हम क्या करते हैं खरीदने चाहते हैं तो हमें क्या कहते हैं कि उसको जो है बेड के अनुसार ही जो है मशीन को खरीदते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हेड स्टॉक का प्रकार, गियर बॉक्स टाइप या कोन पुली टाइप। हमें क्या करना है कि इस सभी विशिष्टियों को जो हमें देखना होता है कि किसी भी मशीन को जो हम क्या कहते हैं खरीदने जाते हैं, मार्केट में जो है लेने जाते हैं, तो हमें क्या कर, क्या क्या चीज़ों को जो है ध्यान में रखना चाहिए। हमें पहले पॉइंट से रखना चाहिए। पहला पॉइंट हमें मशीन की सब अधिक से अधिक लंबाई, हमें मशीन की कितनी लंबाई लेना है, बेड के ऊपर स्विंग की, हमें बेड के ऊपर कितनी स्विंग की ज़रूरत है। नेक्स्ट पॉइंट है कैरिज के ऊपर स्विंग, कैरिज के ऊपर जो है स्विंग कितना होना चाहिए। बेड की मशीन बेड की लंबाई, हमारे मशीन की बेड की लंबाई कितनी होनी चाहिए, हमें कितने लंबी जॉबों का जो है इस्तेमाल करना है, तो हमें उसके अनुसार जो है मशीन की बेड की लंबाई को जी चूज करना है। नेक्स्ट है हमारा पॉइंट हेड स्टॉक का प्रकार, गियर बॉक्स टाइप या कोन पुली टाइप। हमें जो है हेड स्टॉक का प्रकार, हमें किस प्रकार के हेड स्टॉक का प्रयोग करना चाहिए, जिसमें क्या होता है गियर बॉक्स टाइप, हमें किस प्रकार की गियर बॉक्स होनी चाहिए, कोन पुली किस प्रकार की जो हमारी कोन पुली टाइप्स होनी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है बेड का प्रकार, फ्लैट या वी टाइप। बेड जो हमारी लेथ मशीन की टू ब्लेड जो है हमारी बेड जो है यह क्या होती है कि जो बेड होती है हमारी लेथ मशीन की, यह फ्लैट में भी आती है और क्या होती है वी टाइप में भी आती है लेथ मशीन की बेड। इसको भी चेक देखना है कि हमें जो है ये जब हम क्या करते हैं कि मार्केट में जब हम लेथ मशीन को लेने जाते हैं तो हमें इन इन बातों को जो है विशिष्टियाँ रखनी पड़ती हैं, तो उन बातों को हमें जो है ध्यान में रखना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है गैप बेड लेथ के लिए गैप में स्विंग, जो लेथ मशीन के बेड में गैप होती है हेड स्टॉक के नीचे, ये जो हेड स्टॉक होता है यहाँ पर क्या होता है कि लेथ मशीन के बेड में जो गैप होता है इसको भी हमें जो है चेक करना होता है। बेड की चौड़ाई, हमें बेड कितनी चौड़ाई में चाहिए। स्पिंडल के छिद्र का व्यास, जो स्पिंडल होता है स्पिंडल में इस प्रकार से एक छिद्र रहता है, इसके इस छिद्र का व्यास हमें इसको कितनी जो है छिद्र होना चाहिए। विद्युत मोटर की हार्स पावर हमें कितने हार्स पावर की हमें मोटर की जरूरत है। नेक्स्ट पॉइंट है मशीन के दोनों सेंटरों के मध्य अधिक से अधिक लंबाई, हमें जो मशीन के हेड स्टॉक और टेल स्टॉक के जो सेंटर होते हैं उस सेंटर के मध्य की जो लंबाई होती है वह कितनी होनी चाहिए। हमें जो है ये सभी पॉइंट्स को जो हम किसी भी अगर किसी अगर हमें क्या कहते हैं कोई भी मशीन जो है मार्केट में खरीदने जाते हैं जी, कोई भी मान लीजिए मान लीजिए जैसे हमारी मिलिंग मशीन है, मिलिंग मशीन है, ड्रिल मशीन है, तमाम प्रकार की जो हमारी मशीनें हैं, उस उन प्रकार हर अलग अलग मशीनों के लिए अलग अलग उनकी विशेषतियाँ होती हैं कि हमें मार्केट में किस प्रकार से जो है उपलब्ध होनी चाहिए। तो ये हमारी जो है लेथ मशीन की विशेषताएँ हमें जो लेथ मशीन के अगर हम मार्केट में जब खरीदने जाएंगे तो इतने पॉइंट्सों को हम नोट करके जाएंगे कि कितने इतने पॉइंट्सों को हमें क्या करना चाहिए, नोट करना चाहिए। इतने पॉइंट्सों के अनुसार जो है हम लेथ मशीन को जो है मार्केट में खरीदने के लिए जब जाते हैं तब जो है इसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, अगले पॉइंट पर देखते हैं। अगला पॉइंट हमारे लेथ में कार्य करते समय सुरक्षा सावधान है, safety precautions during working on lathe machine. Lathe machine पर हमें वर्क करते समय हमें किन किन बातों को जो है ध्यान में रखना चाहिए, क्या क्या सावधानियां हमें जो है बरतनी चाहिए लेथ मशीन पर जो है जब हम वर्क करते हैं। लेथ मशीन पर कार्य करते समय निम्न सावधानियां रखनी चाहिए। जब हम लेथ मशीन पर वर्क करते हैं तो हमें क्या करना चाहिए, निम्न बातों का जो है ध्यान में रखना चाहिए। क्या क्या पॉइंट्स है, उन पॉइंट्सों को हमें जो है देखते हैं। पहला पॉइंट है हमारा, जा के चक को में कस कर बांधें। जो जा होते हैं, जाब को चक में, सॉरी फर्स्ट पॉइंट हमारा, जाब को चक में कस कर बांधे। जो, जो अगर हम जो इस लेथ मशीन का स्पिंडल होता है, स्पिंडल में जब हम जाब को इस प्रकार से जब हम जाब को लगाते हैं, जाब का जो, जो, जो जा का चक होता है, चक का जो जा होता है, उन चक जो जा होते हैं, चार टाइप के हमारे चक होते हैं, जा होते हैं। जा को हमें क्या करना है कि एक अधिक ज़्यादा मजबूती के साथ टाइट करना है, जिससे क्या हो सकता है कि हमारा चक जो है जॉब जो है हमारा खुले ना। नेक्स्ट पॉइंट है, जॉब को कसने के बाद चाबी निकालना ना भूले। जो जब जब हम चक की से क्या करते हैं, जॉब को टाइट करते हैं, उस चक की हमें क्या करना है, निकाल लेना है। जॉब को जब हमारा टाइट हो जाएगा, कस जाने के बाद हमें क्या करना है, निकाल लेना है। नेक्स्ट पॉइंट है, टूल को टूल पोस्ट में अधिक ऊंचाई पर बांधना। अगर जब हम क्या करते हैं, जो टूल पोस्ट में हम क्या करते हैं, टूल को बांधते हैं, तो हमें टूल को क्या करना चाहिए, अगर हमें क्या करना है, ये हमारी लंबी रॉड है, हम्म ये हमारी लंबी रॉड है, तो हमें क्या करना चाहिए कि एकदम सेंटर में बांधना चाहिए, जिससे हमारा क्या होता है कि बीच में जो कुछ मेटल जो छूट जाते हैं, पिवट्स आ जाते हैं, उन पिवट्स को जो है दूर करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, टूल को हमें क्या करना चाहिए, एकदम सेंटर में बांधना चाहिए। इससे क्या होता है कि हमारी टूल जो टूल का क्या होगा कि टूल की जो उचित ऊंचाई होगी यह क्या होगी कि हमारी जो है फिक्स रहेगी। नेक्स्ट पॉइंट है, फोर पॉइंट की बात करते हैं, टूल के नीचे पैकिंग पूरी लंबाई में दें। जो टूल के नीचे हम क्या करते हैं कि जो टूल के नीचे हम लोग क्या करते हैं कि लंप पैकिंग देते हैं। अगर मान लीजिए हमारा ये टूल होल्डर है, हम्म, ये हमारा क्या है, टूल होल्डर है। इस प्रकार जब हम क्या करते हैं, टूल में जो टूल के मान लीजिए हमारा टूल है, अगर हम टूल के नीचे जो पैकिंग रखें, इसके नीचे जो हम पैकिंग रखते हैं उसको क्या करना चाहिए कि हमें जो जितना टूल पोस्ट की जो होता है टूल जिसमें हम टाइट करते हैं टूल होल्डर में, टूल होल्डर में जो इतनी पैकिंग होती है उतनी पैकिंग को हमें जो है रखना चाहिए, अन्यथा कसने पर टूल टूट सकता है। जब हमारी पैकिंग पूरी नहीं रहेगी, हम टूल को टाइट करेंगे तो हमारा टूल क्या हो सकता है, टूट जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, बहुत छोटे टूल का प्रयोग न करें, टूल टूल पोस्ट से बहुत ज़्यादा बाहर न निकला हो। जो टूल होते हैं हमें क्या करना है कि बहुत ज़्यादा छोटे टूल का प्रयोग नहीं करना चाहिए। और और जो टूल पोस्ट जो है टूल से जो है ज़्यादा बाहर नहीं, जो टूल का हम का इस्तेमाल करते हैं वो क्या होना चाहिए, टूल पोस्ट से ज़्यादा बाहर भी नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है, लेथ चक को उतारते समय अगर हम क्या करते हैं, लेथ चक जो हमारी चक होती है, चक को जो हम चक को क्या करते हैं कि जब हम उतारते हैं, उतारते उतारने से पहले बेड के ऊपर लकड़ी का गुटका रख लेना चाहिए। जब हम बेड के ऊपर क्या करना चाहिए, हमें लकड़ी का गुटका रख लेना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है, चलती हुई मशीन को हाथ से रोकने की कोशिश नहीं करना चाहिए। अगर हमारी मशीन जो है मूवमेंटिंग टाइम पर है, मूवमेंट कर रही, तो हमें क्या करना चाहिए कि उसको जो है रोकने की कोशिश नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है, घूमते हुए जॉब को मापने की कोशिश नहीं करना चाहिए। अगर हमारा जॉब जो है वर्किंग मूवमेंट में है, हम जॉब पर वर्क कर रहे हैं, तब हमें क्या करना चाहिए, जो अगर मूवमेंट कर रहा है जॉब जो है हमारा, तो हमें क्या करना चाहिए, उसको जो है मेजरमेंट नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है, लंबे व पतले जॉब पर ज़्यादा हैवी कट नहीं लगाने चाहिए, क्योंकि यह जॉब टेढ़ा होकर सेंटर से निकल सकता है। अगर हमारा क्या होता है कि ज़्यादा लंबा व पतला जब जॉब हमारा रहेगा तो उसमें क्या होनी चाहिए कि हमें ज़्यादा हैवी कट नहीं देना चाहिए। ज़्यादा हैवी कट देने पर क्या होता है कि जॉब जो है टेढ़ा होकर सेंटर से जो है निकल जाएगा, सेंटर से जो है हमारा जॉब जो है निकल जाएगा। जो टेली स्टॉक में जो अगर हम क्या कहते हैं हेडी स्टॉक और टेली स्टॉक में सेंटर लगाकर हम जॉब को टर्निंग कर रहे हैं, तो हमें क्या करना है, जो पत, ज़्यादा पतला लंबा रॉड रहेगा तो उसके हमें जो है ज़्यादा हैवी कट नहीं देना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है, चलती मशीन पर स्पैनर या पाइप रिंच के द्वारा जा जॉब पर नट को चढ़ाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। अगर हमारा चल मशीन जो है मूवमेंट कर मूवमेंट टाइम पर है, अगर हमारी मशीन जो है मूवमेंट टाइम पर है, तो हमें क्या करना चाहिए कि स्पैनर या पाइप रिंच के द्वारा किसी भी नट या बोल्ट को चढ़ाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। किसी भी अगर मान लीजिए हमारी मशीन जो है चल रही हो, चल मूवमेंट टाइम पर है, तो हमारा जो चक्की होता है उस पर जो है स्पैनर फंसाने की कोशिश नहीं करना चाहिए। टूल पोस्ट में जो है हमें स्पैनर फंसाने की कोशिश नहीं करना चाहिए। हमें जो है किसी भी प्रकार का वर्क नहीं करना चाहिए, स्पैनर का इस्तेमाल खास तौर पर नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है, अगला पॉइंट है हमारा, जॉब को फाइनल करने के लिए मजबूत हत्थे वाली पाइप का प्रयोग करना चाहिए। अगर हमें क्या करना है, जो जॉब को कर, कर ट्रेनिंग या फेसिंग करने हैं तो हम अगर उसका फाइनल साइज बना रहे हैं, फाइनल करने के लिए हमें क्या करना चाहिए, मजबूती मजबूत हत्थे वाली पाइप का प्रयोग करना चाहिए। हमें मजबूत हत्थे वाले पाइप का जो है इस्तेमाल करना चाहिए टाइट करने के लिए। नेक्स्ट पॉइंट है, ऑटोमेटिक कट लगाने लगाकर मशीन से दूर न जाए। अगर हम क्या कर रहे हैं, मशीन को जो ऑटो में चला रहे हैं, ऑटोमेटिक जो है चला रहे हैं, तो हमें क्या करना चाहिए कि मशीन से जो है दूर नहीं जाना चाहिए, क्योंकि टूल मशीन चक से टकरा टकरा सकता है। जो टूल होता है, टूल होगा क्या हो, टूल जो होता है हमारे कटिंग जिससे करते हैं, यह क्या होगा कि चक में हमारा जो है टकरा सकता है। नेक्स्ट है, यहाँ जो है थ्रेड होगा, क्या होगा, थ्रेड। थ्रेड काटने से पहले अंडर कट लगा लेना चाहिए तथा टूल को तेजी से पीछे हटाएं। हमें क्या करना है, अगर मान लीजिए हमारा क्या है, कोई रॉड है, इधर हमें क्या कर लेना चाहिए, हल्का सा जो है अंडर कट लगा लेना चाहिए। इधर हमें क्या करना चाहिए, हल्का सा मेटल को यहाँ पर डाउन कर देना चाहिए। हमें क्या करता है सर, जब अंडर कट लगा लगा लेना चाहिए तथा टूल को तेजी से पीछे ले जाना चाहिए। अगर हम जब थ्रेडिंग ऑपरेशन कर रहे हैं तो हमें क्या करना चाहिए, टूल को जो है इस फास्टली जो है पीछे की ओर ले जाना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है, इंटरनल थ्रेड काटने काटते समय विशेष ध्यान दें, वह आंतरिक सावधानियां बरतें। हम अगर क्या कर रहे हैं कि अगर मान लीजिए हम इंटरनल थ्रेडिंग अंदरूनी या इधर अंदर की ओर जो है हम क्या रहे कर रहे हैं, थ्रेडिंग ऑपरेशन कर रहे हैं, तो हमें क्या करना चाहिए कि विशेष जो है ध्यान में रखना चाहिए, आंतरिक सावधानियां बरतनी चाहिए कि हमारा जो है कितना टूल अंदर जाएगा और कितना जो है पीछे की ओर होगा, इन सभी बातों को जो है रखना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है, कास्ट आयरन के अलावा अन्य धातुओं के लिए कटिंग ऑयल का प्रयोग करें। अगर हम क्या कहते हैं, जब कास्ट आयरन मेटल का प्रयोग कर रहे हैं तो उसमें हमें क्या करना चाहिए, कटिंग ऑयल का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अगर अन्य कोई मेटल का, का इस्तेमाल कर रहे हैं, कटिंग कर रहे हैं, तो हमें क्या करना चाहिए, कटिंग ऑयल का इस्तेमाल करना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है, जॉब की धातु व कटिंग टूल की अवस्था के अनुसार कटिंग स्पीड सीमित रखें। जो जॉब की होगी, जो जॉब होगा, जॉब की जो मेटल होगी, धातु होगी, उस पर क्या कटिंग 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 टूल की अवस्था के अनुसार कि, कि हमारा कटिंग टूल जो है किस पोजीशन में है, तो हमें उसके अनुसार जो है जॉब और जो कटिंग टूल होता है उसके अनुसार जो है हमें कटिंग स्पीड जो है रखनी चाहिए। नेक्स्ट है, चलती मशीन के गियर बदलने नहीं चाहिए। अगर हमारा मशीन जो है मूवमेंट टाइम पर है, मशीन हमारी जो है चल रही है, तो हमें क्या करना चाहिए कि हमें जो है गियर को नहीं शिफ्ट करना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है, मोटर द्वारा लेथ चलाने से पहले हाथ से घुमाकर जाँच कर लेना चाहिए। अगर हमारी जो है मोटर से मशीन चल रही है, लेथ मशीन जो है हमारी मोटर से के द्वारा चलाने से पहले हमें क्या करना चाहिए, हाथ से जो मूवमेंट करके उसको जो है हमें चेक कर लेना चाहिए। ये हमारी होती है लेथ मशीन की एटीन टाइप की जो हमारी क्या है लेथ मशीन की का वर्क करते समय किन किन बातों को जो हमें ध्यान में रखना चाहिए। ये सभी बातों को जो है हमें लेथ मशीन पर जो है वर्क करते समय इन बातों को जो हमें ध्यान में रखना चाहिए। अगर हमारा वीडियो आप सभी को अच्छा लग रहा होगा तो चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, नेक्स्ट पॉइंट है हमारी अगली हेडिंग है lathe cutting tools. Lathe cutting tools की हमारी अगली हेडिंग है lathe cutting tools. Lathe machine पर प्रयोग होने वाले वाले व वाले व बहुत से कटिंग टूलों को उनकी बनावट व उपयोगिता के आधार पर निम्न प्रकार विभाजित किया गया है। जो हमारे कटिंग टूल्स होते हैं लेथ मशीन पर जो हम लोग क्या करते हैं, लेथ मशीन पर जो कटिंग टूल्स का इस्तेमाल करते हैं, यह क्या होता है कि हमारे अलग अलग टाइप्स के जो अलग अलग मेटल्स के जो है अलग अलग आकार के जो हमारे बने होते हैं। तो जो हमारा पहला कटिंग टूल है, फर्स्ट कटिंग टूल की हम बात करते हैं तो हमारा कौन सा कटिंग टूल है, सिंगल पॉइंट कटिंग टूल्स है। ये हमारा क्या है, सिंगल पॉइंट कटिंग टूल्स है। हम लोग सिंगल पॉइंट कटिंग टूल्स के बारे में हम लोग देखते हैं। Single point cutting tools, single point cutting tools cutting tools के रूप में लेथ मशीन पर साइड कटिंग टूल्स का प्रयोग अधिकतर किया जाता है। जो सिंगल पॉइंट कटिंग टूल्स होते हैं लेथ मशीन पर हम लोग क्या करते हैं, साइड कटिंग टूल्स का प्रयोग जो है अधिकतर प्रयोग करते हैं सिंगल पॉइंट कटिंग टूल्स में अधिकतर किया जाता है। साइड कटिंग टूलों में कटिंग एज बाईं व दाईं ओर बनाई जाती है। जो साइड कटिंग टूल्स होते हैं इसमें जो हमारे कटिंग पॉइंट्स क्या होते हैं, ये लेफ्ट में या राइट में जो है बने होते हैं। राइट हैंड कटिंग टूल हमेशा टेल स्टॉक से हेड स्टॉक की ओर चलता हुआ टर्न करता है। जो राइट हैंड कटिंग टूल होता है, जो हमारा राइट हैंड कटिंग टूल होता है, यह क्या करता है, to right hand cutting tool हमेशा टेल स्टॉक से इधर क्या होता है कि राइट साइड में हमारा लेथ मशीन के जब हम सामने खड़े होते हैं तो राइट साइड पे हमारा क्या होता है, राइट हैंड में क्या होता है, टेल स्टॉक होता है, और लेफ्ट हैंड पर क्या होता है हमारा, लेफ्ट हैंड पर जो है हमारा हेड स्टॉक होता है। तो यह टेल स्टॉक इधर से इधर टेल स्टॉक से हेड स्टॉक की ओर चलता हुआ टर्निंग करता है। टेल स्टॉक से इधर की ओर टर्निंग करते हुए हेड स्टॉक की ओर आता है। आगे हम आगे बात करते हैं, जब लेफ्ट हैंड कटिंग टूल्स इसके विपरीत टेल स्टॉक की ओर चलता हुआ टर्न की टर्निंग प्रक्रिया करता है। जब हमारा क्या कहते हैं कि जो लेफ्ट हैंड टूल होता है, लेफ्ट हैंड टूल क्या होता है कि जो हेड स्टॉक होता है, हेड स्टॉक की ओर से कटिंग स्टार्ट करता है और किधर की जाता है, टेल स्टॉक की तरफ जाता है। Next, threading tools, boring tools आदि भी सिंगल पॉइंट कटिंग टूल्स होते हैं। जो थ्रेडिंग टूल होते हैं और जो बोरिंग टूल्स होते हैं, ये अभी हमारे क्या होते हैं कि सिंगल पॉइंट कटिंग टूल्स होते हैं, जिनका उपयोग चूड़ी काटने व बोरिंग करने के लिए जो है इस्तेमाल कर करते हैं। इस प्रकार से आप जो है देख सकते हैं, ये हमारी क्या है राइट हैंड टूल है, ये हमारी क्या है left hand tool. Right hand tool क्या करता है कि टेली स्टॉक की ओर से कटिंग करते हुए हेड स्टॉक की ओर जाता है। जो लेफ्ट हैंड कटिंग टूल्स होता है यह हेड स्टॉक से कटिंग करते हुए राइट हैंड की ओर जो है टेली स्टॉक की ओर जाता है। ये होता है हमारा जो है सिंगल पॉइंट जो है कटिंग टूल्स होता है। नेक्स्ट है हमारा multi point cutting tools. Multi point cutting tools की हम बात करते हैं। Multi point cutting tools lathe machine में कई पर कटाई प्रक्रिया के लिए कुछ ऐसे भी कटिंग टूल्स प्रयोग होते हैं। अगर हमें लेथ मशीन पर जो वर्किंग करना होता है, कटिंग करना होता है, तो हमारे कुछ ऐसे भी टूल्स होते हैं जिनके लिए जिनके एक से अधिक कटिंग पॉइंट्स होते हैं, जिनमें क्या होता है कि हमारे एक से अधिक कटिंग पॉइंट्स होते हैं, जैसे ड्रिल तथा रिमर इत्यादि। इन टूलों को टेल स्टॉक में लगाकर प्रयोग किया जाता है। जो ड्रिल या रिमर होता है ये हमारे क्या होते हैं कि मल्टी पॉइंट कटिंग टूल्स होते हैं। इसमें जो दो कटिंग एज बने होते हैं, इसको हम लोग क्या करते हैं कि इसको जो है लेथ मशीन के जो लेथ मशीन का जो टेली स्टॉक होता है, टेली स्टॉक में जो है लगाकर जो हम लोग क्या करते हैं प्रयोग करते हैं। इस प्रकार से जो है हमारा मल्टी पॉइंट कटिंग टूल हो गया, सिंगल पॉइंट कटिंग टूल्स हो गया। नेक्स्ट हमारा end cutting tools. End cutting tools क्या होता है, एंड कटिंग टूल्स की हम बात करते हैं। ये भी सिंगल पॉइंट कटिंग टूल्स है, परंतु इसकी कटिंग एज टूल के समान वाले फलक पर होती है। यह भी जो एंड कटिंग टूल होता है, यह भी क्या होती है कि हमारा सिंगल पॉइंट ही कटिंग टूल होती है, लेकिन इसमें क्या होता है कि जो कटिंग एज होती है, कटिंग एज होती है टूल के सामने वाले फलक पर, जो टूल का सामने वाला फलक होता है, ये इस प्रकार से जो हमारा टूल का सामने वाला, ये हमारा क्या है सामने वाला फलक, इस की ओर जो है कटिंग कटिंग फलक जो हमारा बना होता है। इसीलिए यह टूल कार्यखंड पर कार्यखंड की चूर्णी अक्ष रोटरी एक्सिस की ओर कटाई करता है। क्या करता है, रोटरी एक्सिस की ओर जो है कटाई करता है। जैसे पार्टिंग, आप अगर हमें क्या करना है पार्टिंग करना होता है, अगर किसी भी जॉब को जो है हमें बीच पर से पार्ट ऑफ करना होता है तो क्या क्या करता है पार्टिंग टूल, प्रविंग टूल आदि। पार्टिंग टूल, ये ग्रूविंग टूल हो गया, यहाँ सॉरी यहाँ क्या होगा ग्रूविंग टूल, ग्रूविंग टूल आदि। इसको फैंड देने के लिए जो है क्रॉस स्लाइड को चलाया जाता है। इसको जो है काटने के लिए हम लोग क्या करते हैं, फीड देने के लिए, यहाँ फीड होगा, फीड देने के लिए जो है क्रॉस स्लाइड का जो है हम लोग प्रयोग करते हैं। यह होता है हमारा जो है एंड कटिंग टूल्स। नेक्स्ट है हमारा अगला कटिंग टूल्स है फार्म कटिंग टूल्स। हम लोग फार्म कटिंग टूल्स की बात करते हैं कि हमारा जो है फार्म कटिंग टूल्स क्या होता है।
फार्म कटिंग टूल असमान सतहों को बनाने के लिए के लिए फार्म टूलों का प्रयोग किया जाता है। जो हमारे असमान सतह होती है उनको बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, फार्म कटिंग टूल का प्रयोग करते हैं। इन टूलों को कार्यखंड की प्रोफाइल के अनुसार बनाया जाता है। यह क्या होता है, जो कार्यखंड की प्रोफाइल होती है, अगर हमें क्या करते हैं, जो कार्यखंड का हमारा फेस होता है उसके अनुसार जो है हमारी यह कटिंग टूल्स बनाया जाता है। कार्यखंड की सही ज्यामिति प्राप्त करने के लिए इन टूलों को भी अधिकतर क्रॉस फीड दी जाती है। अगर हमें क्या करना, जो वर्क पीस होती है, वर्क पीस की हमें जो है सही आकृति में लाना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, इसी टूल का जो है क्रॉस स्लाइड को चलाकर जो है हम लोग क्या करते हैं कि फीड देते हैं, वर्किंग करते हैं। नेक्स्ट है हमारा, ये हो गया हमारा जो है फार्म कटिंग टूल्स। नेक्स्ट है हमारा solid cutting tools. Solid cutting tools की अगर हम बात करते हैं तो हमारा क्या होता है, आप सब लोग जो है ड्राइंग के माध्यम से भी देख रहे हैं कि हमारा जो है कटिंग टूल्स क्या होता है। सॉलिड कटिंग टूल्स की बात करते हैं, यह कटिंग टूल बाजार में उपलब्ध हाई कार्बन स्टील या हाई स्पीड स्टील के राउंड या स्क्वायर लट्ठों से फोर्ज करके बनाए जाते हैं। जो सॉलिड कटिंग टूल्स होते हैं, यह क्या होता है कि हमारे high carbon steel, high carbon steel, high speed steel के स्टील या लट्ठे, एक स्क्वायर लट्ठे को जो है फोर्ज करके बनाया जाती है। ये जो सॉलिड कटिंग टूल्स होती है हमारे क्या होती है कि फोर्ज करके जो है बनाए जाते हैं। बाजार में पाँच परसेंट व दस परसेंट कोबाल्ट के high speed steel tool bit चार इंच या तथा छः इंच लंबाई में उपलब्ध होती है। ये जो टूल होते हैं यह हमारे क्या होते हैं कि जो बीट इनकी होती हैं यह चार इंच या छः इंच लंबाई में मार्केट में उपलब्ध होते हैं। इनको ग्राइंडर पर ग्राइंड कर करके आवश्यक रेक कोण तथा ये रेक कोण क्या होता है, इसको जो हम लोग जो सॉलिड कटिंग टूल्स होते हैं इसको हम लोग क्या करते हैं कि ग्राइंडर में ग्राइंड करके अपनी आवश्यकता अनुसार जो इसका रेक कोण तथा क्लियरेंस कोण जो है दे दिया जाते हैं। ये टूल्स एक ही पीस में बनाए जाते हैं। जो सॉलिड कटिंग टूल्स होते हैं यह क्या होता है कि एक ही पीस में जो है बने होते हैं, इसीलिए सॉलिड कटिंग टूल्स कहलाते हैं। इस प्रकार के अनुसार हम लोग क्या करते हैं कि सॉलिड कटिंग टूल्स जो हम कहलाते हैं। हाँ, यह सॉलिड कटिंग टूल्स जो है हमारे क्या होता है कि बाजार में भी जो उपलब्ध होते हैं होते हैं। नेक्स्ट हमारा जो है ब्रेज कटिंग टूल। ये हमारा क्या है, लास्ट हमारा जो है braze cutting tool. Braze cutting tools की हम बात करते हैं। ब्रेज टूल में धातु काटने वाली वास्तविक कटिंग टूल एक बहुत छोटी टिप के रूप में होता है। ये जो अगर हमें ये हमारी टिप है, ये ये हमारी क्या है, टिप है। यह टूल टिप को हम लोग क्या करते हैं, इसमें जो टूल होता है, टूल को ये शंख है, ये ब्रेजिंग सरफेस है, इसको हम लोग क्या करते हैं कि ब्रेज करते हैं, ब्रेज करते हैं, जो वेल्डिंग करते हैं, ब्रेजिंग करके जो है टूल जो है बनाया जाता है। इसमें जो कटिंग ब्रेज टूल, ब्रेज्ड टूल धातु काटने वाली वास्तविक कटिंग टूल्स एक बहुत छोटी टिप के रूप में होती है, यह छोटी टिप होती है के रूप में होता है। यह किसी अत्यंत हाई मेटल का बना होता है। यह क्या होता है कि जो हमारा ब्रेजिंग टूल होता है, यह जो है अत्यंत हाई मेटल का जो है बना होता है। जैसे में बात करते हैं टंगस्टन कार्बाइड, टंगस्टन कार्बाइड इत्यादि के जो है हमारे क्या होते हैं कि ब्रेज कटिंग टूल्स जो है बने होते हैं। इस टिप को ब्रेजिंग प्रक्रिया द्वारा स्टील शैंक के साथ ब्रेज कर दिया जाता है। यह क्या होता है कि जो इस ब्रेजिंग, ये टिप ब्रेजिंग प्रक्रिया होती है, ब्रेजिंग प्रक्रिया क्या करते हैं कि जब हम स्टील की शैंक के साथ क्या करते हैं, ब्रेज कर देते हैं, वेल्डिंग कर देते हैं। इसके लिए टूल्स, टूल के आकार वह आकृति के अनुसार शैंक के अलग अलग, शैंक के अगले, यहाँ शैंक होगा, शैंक के अगले भाग को मशीन पर लिया जाता है। यह क्या करता है, जो इसके के लिए टूल के टूल के आकार व आकृति, जो हमारे टूल की आकार व आकृति होती है, शैंक के अगले भागों को हम लोग क्या करते हैं, मशीन पर मशीन कर लेते हैं। ये जो शैंक होती है इसको हम लोग क्या करते हैं, मशीन कर लेते हैं। इसके द्वारा अधिक हा, हार्ड धातु को अधिक स्पीड पर काटा जा सकता है। जो हमारी अधिक हार्ड मेटल धातु होते हैं इसको हम लोग क्या करते हैं, अधिक हाई स्पीड पर जो है हम लोग इसको काट सकते हैं। इतने प्रकार के जो है हमारे कटिंग टूल्स जो हैं होते हैं, मट कटिंग टूल्स। आगे हम लोग बात करेंगे अगले टॉप नेक्स्ट वीडियो हम लोग बात करेंगे लेथ कटिंग टूल्स के मुख्य कोण, कि हमारे जो लेथ मशीन के कटिंग टूल्स कोण होते हैं उनके बारे में हम लोग देखेंगे। ये हमारे इतनी टाइप्स के जो हमारे लेथ कटिंग टूल्स होते हैं। कटिंग टूल्स हमारे कितने प्रकार के होते हैं, लेथ मशीन के जो कटिंग टूल्स होते हैं सिक्स टाइप के जो है हमारे लेथ मशीन के जो है कटिंग टूल्स होते हैं। Types of six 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 प्रकार के जो हम लोग कटिंग टूल्स का इस्तेमाल करते हैं। अगले हम बात करेंगे नेक्स्ट, इससे इसके आगे से हम लोग जो है कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर हमारा वीडियो आप सभी को अच्छा लगा तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।